एक साफ मेरा एक सवाल था că हमारे यां हमारे लाके में जो शाइदियां वेगर होते हैं। तो शाइदी के एक दिन पहला मतलब पिर बाद में शाइदी के बाð भी वो जुम्मा की वगेर आई सा रसम होती है। तो सिर्फ निगाए की दावत में जाते हैं और वली मा फिर वागी के दावतों में हम श्रीक नहीं करते तो लोग हम से तकरार भी करते हैं तो आइसे टेम पर आप जो हम कर रहे हैं यह सही है क्या वो भी रुसमात में जाना दो जा सकते हैं देखिए मैंने इसका बहुत तफसील से इस पर बात किया था यह महदी गरा की जो रसम होती है तो सिर्फ इसलिए कि वो महदी की रसम है इसलिए मैं दावत में नहीं जाओंगा यह सहीं नहीं है महदी की रसम होने की वज़े से वो दावत हराम नहीं होगी अगर उस महदी की रसम में गलत चीज़े करते हैं लोग तब वहां हम नहीं जाएंगे लेकिन मेहडी की रसम इस तरह से होती है वहां कोई बेहयाई नहीं होती है शरीयत की कोई मुखालबत नहीं होती है तो उस रसम को करने से हमारी शरीयत मना नहीं करती है शादी के रसमों रिवाज का तालुक और्फ से है अगर उसमें गयर मुस्लिमों की मुशाबहत नहीं है शरीयत के किसी और हुकम की पामाली नहीं की जाती है तो हम उसको कर सकते हैं बहुत सारे अलाकों में शादी के तीन-चार दिन पहले से दावत होने लगती है और कोई रस्मों नवाद नहीं होता वलत काम हो रहा तब मत जाएए आप वरना जा सकते हैं असल में जुमागी का इन्हों ने दिक्री किया शेख इसका मामला ऐसा है ना कि मतलब सिर्फ जुमा जुमा घर के कुछ अफराद जैसे मा के घर पे चाचा के घर पे उनके घर पे इनके घर पे कहकर के पांच जुमागियां मनाई जाती है और जुमागी के दिन सिर्फ और सिर्फ जुमागी के दिन दावत रखी जाती है अब अब जब ये खास कर रहे हैं ना जैसे खास करेंगे तो फिर मसला दूसरा आजाएगा असल में अब जुमा को मनाना खास जुमा को मनाना पांच जुमा मनाना इसका मतलब उसको दीन समझ रहे हैं जी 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 जा अगर इस तरह की चीज है तो इसका शुमार बिदात में होगा तब उसमें मत जाई या वाई दावत तो कभी भी हो सकती है उसका जुमा से क्या तारू है जी बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा किया आपने बहुत सारे रस्मोरेवाज ही इनके बारे में पता नहीं मुझे जी जी